है तुमि बहुत सुंदर दिवस है बहुत-बहुत बढ़ाईया महाराजर सोंबार की अश्थमी का मतलब आपको इंदोर की कथा में बताया था जिस दिन शंकर और पार्वती के मिलन का दिवस हो और केवल एक माता पार्वती के अकेले मिलन का नहीं चोसट योगनिया तक भगवान शंकर से मिलने के लिए आती है जिस लड़के की साधी नहीं हो रही हो सुंबार की अश्टमी पढ़ने पर एक लाल फूल चंदन में लगाकर जहां पर असोख सुंदरी का स्थान है उस असोख सुंदरी वाले स्थान पर ले जाकर अगर सुंबार की अश्टमी पढ़ने पर लड़का ये लड़की जिसका व बीवाण नहीं होता वो चणा देता है मातर तीन महीने में में और अचुक सुनद्रिक इस्थान बहुत तकलीप है और नहीं हों रॉक दिनोंसे लगय को नहीं हो रहों हरा मूंग ले-जाfa हूं के दाने तो रहते हैं घर में केवल 31 मुंग के दाने लेकर जाईए 31 चावल के दाने लेकर जाईए और 31 ही बेलपत्र लेकर जाईए जिस दिन सोमबार की अश्टमी हो कौन से दिन सोमबार की अश्टमी हो उस दिन शंकर जी के मंदिर में जाओ पीन चीज़ लेकर जाओ मुंग के दाने लेकर गए हो अपनी कामना करकर शंकर जी की देहली पर रख दो कहीं पर भी एकांत में उसको रख दिया गई Ia hai 8,000 वह नंदी के पास में जो नंदी का पाऊं उंचा रहता है उस पाउं के पास रख दीजिए और जो 31 बेल पत्र लेकर गए हो वो 31 बेल पत्र अशुक सुन्दरी वाली जो जगा है आपको पहले बताया है कथा में अशुक सुन्दरी जी का इस्थान ये शिवलिंग ये जलाधारी जहां से पानी बहता है उसके बीच में एक मोटी सी लाइन होती है जो शंकर भगवान की छोटी लड़की अशुक सुन्दरी का इस्थान है शिवजी के तेरा बच्चे हैं तेरा बच्चे में सबसे छोटी लड़की अशुक सुन्दरी यहीं पर विराजमान हो अपनी कामना करकर पीला चंदन लाल चंदन लगा कर उस पर समर्पित करते जाओं उसकी डंडी जहां से पानी बहता है उस और होना चाहिए आप निविदन करकर देखो, एक सुम्बर की अश्टमी पर कर कर देखना दूसरी सुम्बर की अश्टमी आएगी अपने आप आपका काम हो गया होगा आवा से निविदन तो करो क्यों भटक रहे कि एक मात्र शुन मंदर में जाड़ू लगा रही है अहिल्या भाई साधाने न साभाव है केवल एक जाडू कई लोग कहते हैं मारत जी आप कहते हो मंदर में जाके जाडू लगाए पोछ लगाओ तो जो हमने मंदर में रख रखाए स्वीपर आदिक ADIK جो भी सेवा करने वाला है काम करने वाला है वर्क हैह वो कर रहा है तो हम क्यों करें अरे भाई में एक बात जाद रखना झाएपके सबसे प orbits रखा है उसे करना चाहिए मंदिर की सफाइश जो पुझारी रखा है उसको करना चाहिए मैं आप से पूछना चाहता हूं, कि आपके घर में जो तिजोरी है, दिवाली पे उसकी सफाई कोन करता है, नो करता है, अरे बोलते तो जाओ, नो कर करेगा, नहीं, वरकर करेगा, नहीं, शिफर करेगा, नहीं, तिजोरी की सफाई, कोई दूसरा नहीं करता, तिजोरी की सफाई हमें करना होती है उसी तरह मंदिर की सफ़ाई ना पुजारी करें ना कोई वरकर करें जो दर्शन करने जाए वो करें क्योंकि यह तिजोरी है हमारी यहां से हमें मिलता है यह मेरा देवदिदेव महादेव देता है और ध्तूरे का फूल काटे वाला धतूरा और उसमें लगने वाला एक कुश्ड आस्ता चेनल पर आप लोग देख रहे होंगे धतूरे के फूल का धर्शा धतूरा और धतूरे का पुश्ड छोटा सा पोद है जादा बड़ा नहीं है काटा लग रहा है, धतूरा लग रहा है और उसमें भी फादरन् धतूरा नहीं जिस धतूरे के नीचे की डंडी लाल कलर की होती है अगर वो सुम्बार की अश्टमी को देव दिदेव महादेव को समरपित करी जाती है तो उसके घर में कभी संपदा की कमी नहीं होती है वो धतूरा है साधर्ण नहीं है धतूरे में भी लाल डंडी जैसे धतूरा गोल होता है उसके नीचे छोटी सी डंडी देखाएं से अधा लोивать और देखी कि इन देखी बूलओ धतूरा रिखा ना धहतूरे हaware नीचे छोटी सी कैंसर आदिक-आदिक बड़ी बिमारियों से जो जूज रहा होता है, प्रयास करो प्रयास महामर्तियुंघ Grundy का श्मर्न करकर एक लाल डंडी का धन्दूरद प्रयास करना एक धन्दूरा मिल जाए या पांच धन्दूरे मिल जाए किसी भी एकांतेश्वर महादेव उपर जो शिव मंदिर एकांत में हो जहां कोई जाता आता नहीं हो वैसे तो अब बहुत मुश्किल है कि ऐसा मंदिर मिल जाए जहां कोई जाता आता नहीं हो पहले की बात दूसरी है अब बात दूसरी है फिर भी कहीं आप रोड पे से निकल रहे हो एकांतेश्वर महादेव अगर आपका दिख जाए बहुत बिमारियों से गरसी तो हो तो भी महामृत्युन्जे जाप का इस्मर्ण करकर या किसी विद्वत ब्रहमन जन से महामृत्युन्जे मंत्र का जाप कराकर या भगवान शिव के मंत्र का जाप स्वयम करकर वो भी ना बने तो पंचाक्छर मंत्र नमस्षिवाय शडाक्छर मंत्र ओम नमस्षिवाय या श्री शिवाय नमस्थुढ्यम जब कर वो लाल डंडी का धतूरा पाँच एकांतेश्वर महादेव को आप समर्पित कर सकते हैं रोग ठम जाएगा जो दवाई खाओगे वो शरीर को लगना प्रारंब हो जाएगी और आप स्वस्त होना प्रारंब हो जाएगी अगर बड़ा रोग बाठी शार वूजर खाओगे व्यूजर को जाऊच भी ऋखवान के मंदिर में जो बाहर नंदी पेटा है उसके कानों में ओमनम शिवाय बोलकर आपने मन की कामना उसके कामना टीम महीर में पयद्यों जाती है और संकरे बहुत ज्यान दीजे अगर कोई काम अटक रहा है नहीं हो रहा है बहुत रयास करा तो भगवान शंकर के मंदिर में लड़किया हैं उसमें सबसे शोटी लड़की अश्युक रगा गपर तर अधिक horror पर चुड़ाने के बार ऌकार scars का तुक कर ले पूरी दुनिया में केवल एक केदार नाती ये कैसा है जहां पर ओम कुंड विराज माने है जो बच्चा हकलाता है तोतला बोलता है या गुंगा होता है जिसकी वानी नहीं होती वो अगर ओम कुंड पर जाकर ओम बोलने का प्रयास करता है तो जितनी देर तक उसके मूँ से कुंड कीया फ़यां निकलती है उतनी देर तर कि ओम कुंड में से पानी का बुल्डुला निकलता रेता है और साथ या आजब बार बोलने से व्यक्ति हापलाना छोड़ देता है और उसकी वाटब्तना हो उन्हें कुंड के दार सबद्दु आर जी में रष़टा है कहां र